The Soldiers Home. The Soldiers Home एक शॉर्ट स्टोरी है जिसको लिखा है arnest Hemingway ने। The Soldiers Home एक यंग मैन की कहानी बताता है। यंग मैन का नाम है क्रैब्स, जो कि फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद में अपने घर वापस लौटता है। तो ये क्रैब्स की कहानी है, ठीक है। देखिए, the Soldiers Home एक शॉर्ट स्टोरी इसका जेनर है और ये पब्लिश हुआ था 1925 ईस्वी में। इसको लिखा arnest Hemingway ने। ये कहानी क्रैब्स के होम टाउन यानी कि ओक्लाहोमा, ठीक है, ओक्लाहोमा के में क्रैब्स के होम टाउन में शुरू होती है, ठीक है, या क्रैब्स के होम टाउन में ही होती है, जहां पर वर्ल्ड वार फर्स्ट के बाद में 1920 शुरुआती अर्ली 1925 1920 के आसपास की कहानी है। Soldiers Home में एक यंग मैन क्रैब्स, ठीक है, एक यंग मैन क्रैब्स की कहानी है जो कि एक marine veteran, first world war का एक मैराइन वेटरन होता है। ही रिटर्न्स होम, वो वापस घर आता है and deals with the frustrations of life after combat. ये क्रैब्स वापस घर आता है फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद में, और जो है जब घर पर आता है तो ये लाइफ में इसे बहुत ज़्यादा दिक्कतें होती हैं, ये फ्रस्ट्रेशन से ये जूझता है। यहाँ पर जब वापस आता है इसे शांति नहीं मिलती, पीस नहीं मिलता है। टाउन is the same, इसे मतलब वो टाउन सेम रहता है, टाउन तो नहीं बदलता है, जबकि क्रैब्स खुद जो है बदल गया होता है। उसका घर जो है, उसकी घर की चीज़ें उस पर रिफ्लेक्ट होती थी और साथ में ही वो बहुत ज़्यादा चेंज हो गया था, जैसे कि गर्ल्स को देखना, है ना, पहले वो बहुत ज़्यादा देखता था लेकिन अब वो बिल्कुल किसी को भी नहीं देखता है। Telling his mother he does not love her, और अपनी माँ से कहता कि वो उसे नहीं मानता, वो उसे प्यार नहीं करता है, ठीक है। Alienation is a key theme in Soldiers Home. So the Soldiers Home में जो एक की थीम है वो एलिनेशन है, ठीक है। जैसे यहाँ पर एक तरह से काफ़ी लंबे समय से बाहर रहा तो वापस घर पर आता है तो ये अपनी माँ से कहता है कि मतलब मैं तुम्हें प्यार वार नहीं करता हूँ, इसका मतलब थोड़ा नहीं जानता हूँ, जैसे एक माँ बेटे में लगा होता है तो ये सब दूर हो गया है। क्रैब्स जो है हर कोई से होम टाउन में जितने भी लोग हैं उन सबसे थोड़ा सा अलग अलग फील करता है, एलिनेटेड फील करता है, ठीक है। और ये जो है टाउन की किसी गर्ल्स को भी नहीं वॉच करता है और ये जो है लास्ट में क्रैब्स क्या होता है, अपनी सिस्टर हेलेन के द्वारा खेले जा रहे बेसबॉल को देखने के लिए चला जाता है। आइए ये समरी देखते हैं, वो तो बहुत शॉर्ट में था। समरी क्या है देखिए, Cripps went to the war in 1917 from a Methodist college in Kansas. Cripps जो है कंसास में एक मेथोडिस्ट कॉलेज से 1917 में वार के लिए वार में चला जाता है, ठीक है। और वहाँ पर वो जो है एक फ्रेटर्निटी ब्रदर्स के साथ में एक पिक्चर है और सेम कॉलर में, और इसके साथ में जब वापस 1919 में, 1919 में वार से जब वो वापस आया तो वो रायने में गया और वहाँ पर उसे एक पिक्चर दिखाई दिया एक फेलो कारपोरल का और टू जर्मन लेडीज का। जब क्रेप्स लौटता है तो उसके होम टाउन में कोई सेलिब्रेट नहीं करता है, कोई मतलब खुशी नहीं मनाता है, वो वापस आ जाता है, ठीक है। ऐसे लगता है जैसे कि वो हिस्टीरिया को बहुत ज़्यादा मिस करता हो और वो किसी उसकी कहानी कोई सुनना नहीं चाहता था, क्रैब्स की कहानी को कोई सुनना नहीं चाहता था। हर कोई जो है आ, कई सारी कहानियाँ, हर कोई के पास अपनी खुद की एक कहानी थी, बहुत सारी कहानियाँ थी, ठीक। और इसके साथ में वो जो है एक दो बार झूठ भी बोला था, इसलिए वो लोगों के द्वारा उसे जो है डिस्कस्ट भी किया जाता है। अब उसने जो है वार के बारे में किसी से बात करना ही बंद कर दिया है, ठीक है। और इसके साथ में जब वो झूठ बोलता है तो लोग बोर हो जाते हैं, मीन्स लोगों को पता चल जाता है कि ये झूठ बोलते हैं। और अपने समय में क्रैब्स बहुत लेट, अब इस समय में जब ये युद्ध से आता है अपने होम टाउन में तो क्रैब्स लेट तक सोता रहता और जो है दिन भर ऐसे पड़े रहता। वो अपनी सिस्टर और अपनी माँ के लिए एक हीरो की तरह है, लेकिन वो कभी-कभी वार के बारे में कहता भी है तो वो सब बोर हो जाती हैं, उसकी सिस्टर भी उसकी माँ भी बोर हो जाती है, ठीक है। कस्बा ये टाउन तो चेंज नहीं हुआ था उसके एब्सेंस में, लेकिन आ, कुछ बस यही हुआ था कि वहाँ जो कस्बे में कुछ गर्ल्स थी अब वो वीमेन बन गई हैं, मतलब गर्ल्स जो थी अब उनकी शादी हो गई हैं कुछ की। और क्रैब्स जो हैं अब उन्हें देखना पसंद करता है। He does not want to a part of their lives, वो उन्हें केवल देखना पसंद करता है, बल्कि किसी से बात करना, किसी की लाइफ पार्टनर नहीं बनना चाहता है, ठीक है। और ना ही वो किसी पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व होना चाहता है, ना ही वो झूठ बोलना चाहता है। क्रैब्स जो है अब किसी भी प्रकार के कॉन्सिक्वेंसेस को नहीं चाहता है।
आर्मी में उसे सिखाया गया था कि उसे गर्ल की ज़रूरत नहीं है और जो है कई सारे वो उसके बिना भी वो रहे, रहने लगा। पहले क्या होता था कि वो जैसे एक ये होता है ना कि उसके बिना वो नहीं, नहीं रह सकता था, लेकिन आर्मी में सिखाया गया कि उसे जो है गर्ल्स की नीड नहीं है क्योंकि वो उसका माइंड जैसे एक तरह से डिस्ट्रैक्ट रहेगा ना। क्रैप्स जो है अब गर्ल्स को तो देखना चाहता है लेकिन किसी से बात करना नहीं चाहता है। और एक बात तो ये है फ्रेंच या जर्मन गर्ल्स के बारे में एक बात तो ये है कि बहुत ज़्यादा तो वो बातूनी नहीं होती हैं लेकिन बहुत अच्छे लगते हैं। क्रैप्स जो है वो इस बात को जानना नहीं चाहता था कि किस तरह से वो जो है अ, वो गर्ल्स को दे, देखता था पहले, मतलब इसके पहले की बात है, और सोचता था कि वो जो हैं एक नाइस पैटर्न से बनी हुई हैं। मतलब ये देखता था और यही सोचता रहता था हाँ कितने अच्छे तरीके से एक बढ़िया तरीके से बनी हैं, मतलब अच्छी हैं, ठीक है। और वो जो है किताबों को पढ़ना शुरू कर देता है, ठीक है। और वार वार के बारे में किताबों को पढ़ना शुरू कर देता है। और फाइनली देखिए क्या होता है, क्रैप्स अपनी माँ, क्रैप्स मदर, क्रैप्स की माँ उसे बताती है कि उसे जो है रात में कार ले लेनी चाहिए। अगर वो रात में कहीं जाए तो वो कार, कार से जा सकता है, मतलब कार है उसे चला जा सकता है। क्रैप्स जो है अब ब्रेकफास्ट के लिए नीचे आता है और जो है न्यूज़पेपर पढ़ने लगता है। उसकी माँ उसे बताती है कि उसकी सिस्टर हेलेन क्रैप्स उससे कहती है कि वो जो है इंडोर बेसबॉल गेम खेलने जा रही है, उस दिन जाएगी और क्या वो चलेगा। वो पूछती है कि अपने भाई से, क्रैप्स से, क्या तुम भी चलोगे। उसकी माँ उसे भगा देती है। उसकी माँ उसे कहती है जाओ तुम, ये नहीं जाएंगे, ये नहीं जाएगा कहीं। अब क्रैप्स जो है उसकी माँ क्रैप्स से कहती है कि उसे जो है अब एक नौकरी की तलाश कर लेनी चाहिए, ठीक है। क्रैप्स की माँ उसे बताती कि वो भगवान से प्रार्थना करती है कि उसे जो है नौकरी मिल जाए और जो है उसे नौकरी मिल जाए। और फाइनली वो कहती है कि बाकी सारे बच्चे तुम्हारे एज के बाकी सारे बच्चे नौकरी कर रहे हैं और शादियां कर रहे हैं और तुम कब करोगे। तो क्रैप्स की माँ, ठीक है, क्रैप्स की माँ उससे कहते हैं कि अगर वो किसी से प्यार करता है तो वो बताए, है ना, इस तरह से जो है। लेकिन क्रैप्स कहता है कि वो किसी से प्यार नहीं करता है।
अब क्रैब्स की माँ को केवल दुख होता है। क्रैब्स अपनी माँ को बताता है कि वो जो है उसका मतलब ये नहीं है, है ना। क्रैब्स जो है अपनी माँ को बताता है कि वो जो अच्छा करने का प्रयास कर रहा है, नौकरी वोकरी खोज रहा है, ठीक है। क्रैब्स की माँ जो है अब घुटनों के बल बैठ जाती है और भगवान से प्रार्थना करती है, लेकिन वो जो है ऐसा कुछ नहीं करता है, ठीक है। और वो जो है ये सोचते हुए चला जाता है, वहाँ से चला जाता है कि अब वो एक कैंसास सिटी में एक जॉब खोजेगा और जो है जॉब करेगा, ठीक है। और वो केवल अपने लाइफ को एक स्मूथली सेटलमेंट करना चाहता था, ठीक है। और लास्ट में जो है क्रैब्स अपने अपनी सिस्टर हेलेन के द्वारा हेलेन के द्वारा खेले जाने वाले बेसबॉल को देखने के लिए बाहर की तरफ चला जाता है। तो इसी के साथ में the Soldiers Home ये शॉर्ट स्टोरी एंड होती है।